नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आप लोगों के अपने चहीते मनपसंद यूट्यूब चैनल tech chaupal पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि वेज ने थर्ड पीआरसी को लेकर के जो 2 दिसंबर को मीटिंग होने वाली थी उसमें क्या हुआ, क्या 5% fitment पे बात फाइनल हो गई या फिर मैनेजमेंट 0% पे ही अड़ा हुआ है। ये सब कुछ दोस्तों हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं और ये भी देखेंगे कि क्या-क्या मीटिंग में डिस्कस हुआ, किन-किन मुद्दों पर बात हुई, वो सब कुछ दोस्तों हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं जो यूनियन ने अपने वेबसाइट पे मेंशन किया हुआ है। तो उसके लिए जो non executive BSNL employee union BSNL EU के ऑफिशियल साइट पे, जैसा कि आप क्लियरली देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे हैं, BSNL EU की ऑफिशियल साइट पे आने के बाद आप दोस्तों यहाँ पे क्लियरली देखेंगे कि 2 दिसंबर 2022 का ये अपडेट यहाँ पे दिया हुआ है कि highlights of the joint wage negotiation committee held today, मतलब कि 2 दिसंबर को जो मीटिंग हुई थी उसकी हाईलाइट्स यहाँ पे दी गई है, क्या-क्या मुद्दों पर बात हुआ सब कुछ दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है। तो पहला दोस्तों यहाँ पे बात कर ले, a meeting of the joint wage negotiation committee is held today. Members of BSNL EU, members of BSNL EU strongly demanded that the record of discussion of the last meeting, यानी जो 28 तारीख को जो मैनेजमेंट ने जो रिकॉर्ड दिया था कि यहाँ पे ये बात हुई, BSNL EU या फिर जो एम्प्लॉय यूनियन से एकदम उल्टा उसने, ऐसा यूनियनों का कहना है कि बिल्कुल उन्होंने उल्टा उसका मिनट्स दिया हुआ था। तो मीटिंग स्टार्ट होते ही BSNL EU ने क्या कहा कि the record of discussion of the last meeting held on 28/11/2022 should be withdrawn since it is disturbed. मतलब कि जो 28 तारीख को आप लोगों ने मिनट्स जारी किया था पिछले मीटिंग का, वो टोटली गलत है, उसको विड्रॉ करिए आप, क्योंकि वो पूरा डिस्टर्ब किया हुआ वो हाईलाइट्स था, जो भी मिनट्स था वो किया हुआ था, क्योंकि हम लोगों की बात कुछ और हुई थी और वहाँ पे आप लोगों ने कुछ और लिखा था। आगे दोस्तों BSNL EU pointed out that the management want only finalization of pay scale without finalization of wage revision. BSNL EU ने सिर्फ पॉइंट आउट किया कि मैनेजमेंट यहाँ पे सिर्फ पे स्केल के फाइनलाइजेशन की बात कर रहा है, क्यों वेज रिवीजन की बात नहीं कर रहा है, वेज रिवीजन की भी बात होनी चाहिए। It wants formally told that BSNL EU will not accept it. BSNL EU इसे एक्सेप्ट नहीं करेगा कि आप सिर्फ और सिर्फ बात कर रहे हैं किसकी, पे स्केल की फाइनलाइजेशन की बात कर रहे हैं कि एन ई वन का क्या पे स्केल रहेगा, एन ई ट्वेल्व का क्या, एन ई नाइन का पे स्केल रहेगा। क्यों आप जो अलाउंसेस है उनके फाइनलाइजेशन की बात क्यों नहीं कर रहे हैं, आप उसकी भी बात करिए, वेज जो भी अलाउंसेस है उसके भी रिवीजन का आप बात करिए। As regards the pay scale proposed by the management, जो पे स्केल मैनेजमेंट के द्वारा प्रपोज किया side in the last meeting 28 तारीख को जो भी पे स्केल प्रपोज किया गया था मैनेजमेंट के द्वारा, BSNL EU demanded that, फिर उस पर क्या BSNL EU ने डिमांड किया, demanded that they should be modified so that no employee gets its stagnation. मतलब तो BSNL EU ने क्या कहा कि आपने जो 28 तारीख को पे स्केल जारी किया था उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत है। मॉडिफिकेशन इसलिए करने की ज़रूरत है ताकि कोई भी एम्प्लॉय का कोई नुकसान ना हो सके, किसी का स्टैग्नेशन हो ना हो, यानी कि जो सबसे ऊपर की सैलरी है वो वहां जाकर के रुक न जाए, किसी का भी नुकसान ना हो। BSNL EU ने यही कहा कि आपने जो पे स्केल प्रपोज किया था 28 तारीख की मीटिंग में, उसमें कुछ मॉडिफिकेशन की जरूरत है। The live cases involving stagnation received by the CHQ of BSNL EU, जो कुछ केसेस थे उसको भी लेकर के BSNL EU ने इन्वॉल्व किया मीटिंग में और बताया कि देखिए इनका इनका ये केसेस है, ऐसे होने के चांसेस हैं, तो आप जो पे स्केल है उसको मॉडिफाई करिए ताकि किसी का भी नुकसान न हो। और already send to the management side. ठीक, तो BSNL EU ने क्या कहा कि वो जो एग्जाम्पल्स थे कि देखिए इनका अगर ऐसा होगा तो इनका स्टैग्नेशन हो जाएगा, तो आप किसी का भी नुकसान ना करिए, किसी भी इंप्लॉय का नुकसान ना हो, सबके बेहतरी के लिए काम करना है। ठीक, आगे BSNL EU insisted that the wage revision should be settled with 5% fitment. BSNL EU ने क्या कहा कि वेज रिवीजन जो है वो 5% फिटमेंट पर ही होना चाहिए। BSNL EU also insisted that allowances revision should be done. सिर्फ वेज रिवीजन ना हो, अलाउंसेस जो है उनका भी रिवीजन होना चाहिए और आप उस पर बात करिए। BSNL EU 5% fitment पे अड़ा रहा। Detail discussion were held regarding modification of the pay scale. Pay scale के मॉडिफिकेशन को लेकर के डिटेल में डिस्कशन हुआ, मीटिंग में बात हुई। Considering the live case of stagnation, जिनका जिनका स्टैग्नेशन हो गया है पे स्केल का, उनको कंसीडर किया गया। At the same time the management side inform that the wage revision will be done only with 0% fitment and without revision of allowances. मतलब आप समझ सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि मैनेजमेंट कर्मचारी यूनियन अड़ा हुआ है पाँच परसेंट पे और मैनेजमेंट अड़ा हुआ है जीरो परसेंट फिटमेंट पे कि हम आपको पे रिवीजन देंगे, वो सिर्फ और सिर्फ जीरो परसेंट फिटमेंट पे देंगे और जो आपका अलाउंसेस है यानी एच आर ए है, टी ए डी ए है और बाकी जो चीज़ें हैं उसका रिवीजन नहीं करेंगे, विदाउट रिवीजन ऑफ अलाउंसेस। इस बात पे मैनेजमेंट अड़ा हुआ है, लेकिन कर्मचारी यूनियन अड़ा हुआ है कि हमें पाँच परसेंट फिटमेंट चाहिए और अलाउंसेस का भी रिवीजन होना चाहिए। सही बात है, जब आप स्केल की रिवीजन कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो अलाउंसेस का रिवीजन क्यों नहीं करना? अलाउंसेस का रिवीजन भी आपको करना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर एम्प्लॉय का बेटरमेंट के लिए यहाँ पे क्या होने वाला है? कुछ नहीं होने वाला। क्यों? महंगाई नहीं बढ़ रही, सब कुछ बढ़ रहा है। तो उसको देखते हुए मैंने जितने भी कर्मचारी यूनियन है उन्होंने यही कहा कि आपको पाँच परसेंट फिटमेंट के साथ साथ पे स्केल तो रिवाइज करना ही करना है, साथ ही साथ आपको करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको करना पड़ेगा वेज अलाउंसेस जो भी हैं उनका भी नेगोशिएशन आपको करना पड़ेगा, उस पे भी उसका भी रिवीजन आपको करना पड़ेगा। ये एम्प्लॉय के साइड से हुआ, लेकिन मैनेजमेंट उस पे दोस्तों अड़ा रहा, मैनेजमेंट अड़ा रहा कि हम आपका जो रिवीजन है वो जीरो परसेंट फिटमेंट पे करने के लिए तैयार है, लेकिन विदाउट रिवीजन ऑफ अलाउंसेस, हम अलाउंसेस का रिवीजन नहीं करेंगे। आगे दोस्तों अगर देखें, as regards the pay scale is it is agreed that all the live cases involving stagnation would be discussed separately before the next meeting of the wage negotiation committee. Wage negotiation committee. ऐसा वहां पे हुआ कि ये तो इतना फाइनल हुआ वहां पे कि मैनेजमेंट जीरो परसेंट फिटमेंट पे अड़ा रहा without revision of allowances, allowances का कोई रिवीजन नहीं करेगा, जीरो परसेंट फिटमेंट आपको देगा। दूसरा दोस्तों उसके बाद जो स्टैग्नेशन के केसेस थे उसको डिस्कस किया गया और फिर यहाँ पे ये निकल के आया कि it is agreed that all the live cases, जो भी स्टैग्नेशन के लाइव केसेस हैं would be discuss separately before the next meeting. अगले मीटिंग के पहले उसको हम लोग डिस्कस करेंगे of the wage negotiation committee. तो अगली मीटिंग की डेट नहीं दी गई इस बार, लेकिन अगली मीटिंग जब भी होनी है मैं आप लोगों को अपने चैनल पे बताता रहूंगा, आप लोगों को जो भी अपडेट है सब कुछ देता रहूंगा। ये तो दोस्तों BSNL EU के साइड से ये अपडेट दी गई है उनके साइड पे। इसके बाद दोस्तों दोनों एग्जीक्यू-, दोनों यूनियनों ने, दोनों नॉन एग्जीक्यूटिव यूनियनों ने बात किया आपस में। बात करने के बाद आप दोस्तों देखेंगे यहाँ पे अगर हम बात कर ले दोनों एम्प्लॉय यूनियन की, BSNL EU और एनएफटी, फिर मिल के उन्होंने बात किया, उसमें वो लोगों ने साथ में मीटिंग की, वो लोग साथ आए, यूनिटी दिखाएं। BSNL EU and NFT decided to unitedly work on wage revision issue. Wage revision issue पे दोनों यूनियन जो है मिल के काम करना चाहते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है सभी कर्मचारियों के लिए कि दोनों यूनियनों में कोई मतभेद नहीं रहेगा। एटलीस्ट वेज रिवीजन पे दोनों लोग मिल के बात करें, बाद में अपने इलेक्शन के मुद्दे दोनों लोग जीतते हारते रहेंगे, वो अलग बात है, लेकिन इसमें सबका भला है, इसलिए आपको मिलके काम करना ये बहुत ही अच्छी बात है। After completion of two days wage negotiation committee meeting, representative of BSNL EU and NFT meet and reviewed the development of wage revision issue. दोनों लोग मिले और उसको रिव्यू किए जो भी वेज रिवीजन इशू के बारे में। After discussion the following decision were taken. ये तीन डिसीजन लिए गए दोनों कर्मचारी यूनियनों के साथ। BSNL EU and NFT should unitedly work to settle the wage revision. Wage revision को सेटल करने के लिए दोनों लोग साथ में काम करेंगे। अगला दोस्तों, wage revision must be settled by must be settled with five percent fitment. पांच परसेंट fitment के साथ ही वेज रिवीजन होना चाहिए, दोनों यूनियनों का ऐसा मानना है। The pay scale offered by the management, जो मैनेजमेंट ने पे स्केल ऑफर किया, should be suitably modified to ensure that no employee will face stagnation. जो पे स्केल मैनेजमेंट के साइड से दिया गया should be suitably modified, उसको मॉडिफाई किया जाना चाहिए ताकि किसी भी एम्प्लॉय का अहित ना हो, सभी एम्प्लॉय का हित हो, किसी का भी पे स्केल का जो स्टैग्नेशन हो वो ना होना चाहिए। तो ये तो दोस्तों BSNL EU ने अपने साइट पे मेंशन किया है। अब दोस्तों देख लेते हैं कि एनएफटी ने अपने साइट पे क्या मेंशन किया है, उसके बारे में भी दोस्तों थोड़ा सा देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हम लोग इस समय एनएफटी के साइट पे हैं और यहाँ पे दोस्तों दो तारीख को ये अपडेट आपको जैसा कि यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं, दो तारीख का ये update national federation of telecom employees के साइट पे दिया गया है। पहला वेज रिवीजन मीटिंग के बारे में यहाँ पे दो तारीख का दिया गया। The meeting of wage revision committee was held today under the chairmanship of Shri R K Goyal. All members of official and staff side both were fully represented. The pay scale evolved on 28th of November 2022 were discussed and staff side formally maintained that live stagnation cases should be sorted out first with the consultation of union. मतलब वही वही बात कि जो पे स्केल मैनेजमेंट के द्वारा दिया गया था उसमें मॉडिफिकेशन होना चाहिए ताकि किसी भी एम्प्लॉय का जो है वो अहित ना हो, उसका स्टैग्नेशन ना हो। और फिर एनएफटी ने डिमांड किया, the NFT demanded that minimum NE nine non executive nine scale should be thirty five thousand seven hundred. ये जो NE nine non executive nine वाले जो, अ, स्केल पे जितने भी कर्मचारी रहेंगे उनका जो स्टार्टिंग होना चाहिए वो किस पे होना चाहिए, 35,700 पे होना चाहिए, जिसमें most of the junior engineers या फिर जो सीनियर, अ, टीटी या फिर ऑपरेटर लोग आते हैं। Should be rupees thirty five thousand seven hundred as well as minimum and maximum of scale from NE seven to NE twelve will also be enhanced. जो NE seven से लेकर के NE twelve तक का जो भी है उसमें मॉडिफिकेशन होना चाहिए। The staff side further demanded and insisted that fitment should be five percent. Staff side ने क्या कहा कि fitment पाँच परसेंट ही होना चाहिए in wage revision. Revision of allowances should also take place along with wage revision. The staff side consisted, consisting the NFT and BSNU meet after meeting and decided to go together for 5% fitment and allowances revision. तो मतलब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा पॉइंट सिर्फ यही निकल के आ रही है, बाकी तो सब वही जो साइट पे उधर दिया गया था मैंने आपको बताया कि जो NE nine से NE seven से लेकर के NE twelve के जो, जो पे स्केल है उसका मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू जो है वो इन्हांस होना चाहिए, बढ़ना चाहिए। और NE nine की जो वैल्यू है दोस्तों वो होना चाहिए कितना, 35,700 के आसपास होना चाहिए। तो दोस्तों अगर मोटा-मोटी देखा जाए तो इस भी मीटिंग में कुछ निकल के, वैसे बहुत खास कुछ चीज निकल के आई नहीं। मैनेजमेंट अड़ा रहा कि वो 0% पे देने के लिए तैयार हैं विदाउट रिवीजन ऑफ अलाउंसेस, और यूनियन साइड अड़ा रहा 5% fitment के साथ वेज रिवीजन होना चाहिए और अलाउंसेस का भी रिवीजन होना चाहिए। तो ये दोनों लोग एक दूसरे अपने अपनी बातों पे अड़े रहे। अगली मीटिंग फिर से रखी गई है, उसका डेट नहीं दिया गया है, लेकिन मैं आपको अपडेट कर दूंगा अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा और आप अगर ऐसे ही अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और उनके भी साथ शेयर करिएगा जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।